हेलो मेरे काबिल अधिकारी, आपका इस प्लेटफॉर्म पे स्वागत है। शिक्षा वह शेरनी की दूध है जो जितना ज़्यादा पिएगा वो उतना ही ज़्यादा दहाड़ेगा। शिक्षा को पीते रहिए और आप काबिल अधिकारी बनते रहिए। खैर, मैं आज आने वाले फाइव टू सेवन मिनट में आपके सामने बहुत ही महत्वपूर्ण पहलुओं पे डिस्कस करने जा रहा हूं। अगर आप बिहार सिविल कोर्ट के एम्प्लॉई हैं या बिहार गवर्नमेंट में अगर आप काम करते हैं या बिहार सेक्रेटेरिएट में अगर आप काम करते हैं, राइट, किसी भी प्रकार के अगर आप सर्विस में हैं, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है। क्योंकि जब भी मैं सिविल कोर्ट जाता हूँ या जब भी मैं किसी अधिकारी से या किसी समय मिलता हूँ तो मुझे देखिए, हालांकि आप काबिल तो हैं, आपके पास नॉलेज तो है, लेकिन कुछ लोग होते क्या है, उनको लिखने की प्रॉब्लम होती है, उनको समझने की प्रॉब्लम होती है, रीडिंग स्किल की प्रॉब्लम होती है। तो खैर सर, मैं इस सेशन में आपके लिए मैं क्या करना चाह रहा हूँ, देखिए, ये आपके लिए मैं एक छोटा सा कोर्स लेकर के आ रहा हूँ। इस कोर्स के पीछे भी अभी आप पेड कोर्स के पीछे मत जाइए, पहले आप समझिए। मैं चाहता हूं कि आप काबिल काबिल अधिकारी हैं, क्योंकि जिसमें है मेहनत करने का हुनर वही बन सकता है काबिल अधिकारी। सर, नौकरी होना बड़ी बात नहीं है, नौकरी को बचाना बड़ी बात है, नौकरी में प्रमोशन लेते रहना बड़ी बात है। तभी तो बनोगे अधिकारी, तभी तो बने रहोगे अधिकारी, तभी तो लाइफ में मजा आएगा। तो खैर देखिए, जो भी अगर आप सिविल कोर्ट के एम्प्लॉई हैं, राइट, तो जो भी कोर्ट के टर्मिनोलॉजी हैं, आपने देखा होगा देखा होगा जो जजमेंट के ऑर्डर्स होते हैं, राइट, ऑर्डर जजमेंट, उसमें कौन से ऐसी टर्मिनोलॉजी यूज किए जाते हैं, आपको कौन सी टर्मिनोलॉजी पर ज़्यादा फोकस करना है, किसको समझना है। जब आप कुछ भी चीज़ों को आप लिखते हैं तो कैसे आप इफेक्टिवली आप अपने राइटिंग स्किल को इम्प्रूव इम्प्रूव करें, कैसे आप इफेक्टिवली, कैसे आप बेहतर तरीके से लिखें ताकि आप कुशल प्रशासनिक, कुशल अधिकारी या कुशल जो भी गवर्नमेंट के एम्प्लॉय है किस तरीके से आप बनेंगे। तो खास साथ में तो राइटिंग स्किल पर, एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ पर फोकस करेंगे और साथ में जो भी टर्मिनोलॉजी यूज किया जाता है क्या बिहार सेक्रेटेरिएट में और सिविल कोर्ट में, हम उस पर इस सेशन में, इस कोर्स पे आपके सामने फोकस करने जा रहे हैं। मैं कहने का मतलब मेरा ये है, मैं आपको ये समझाना चाहता हूँ, आपको ये बातें समझ में आ, आ गई होगी अभी तक इतनी बातों से कि sir C R P C equal to B N S S and I P C equal to what, B N S, यानी कि C R P C corresponding sections of B S S CrPC corresponding sections of BNSS, मतलब जो भी जनरली स्पेशली आपको मजिस्ट्रेट कोर्ट से लेकर सेशन कोर्ट तक में जितनी भी चीज़ों की ज़रूरत होती है उन महत्वपूर्ण चीज़ों पर हम ज़्यादा फोकस करेंगे। हमारा काम है ताकि आपके काम को आसान बनाना। बहुत सारे लोगों को मैं देखता हूं सेलेक्ट तो हो गए लेकिन उनको हेजिटेशन होती है, उस हेजिटेशन को दूर करना इसलिए आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है। और अगर मैं आपके लिए बात करूं, अगर आप, अ, बिहार गवर्नमेंट में अगर आप जॉब करते हैं तो आपको तीन चीज़ें जानना बहुत ज़रूरी है। देखिए, एक तो है आपका बिहार सर्विस रूल, एक है आपका बिहार फाइनेंस रूल, एक है आपका बिहार फाइनेंस रूल और Bihar government classification
Joined the foundation batch of CSAT by SSM sir, and uh, those videos uh, and the teaching methods of sir were really helpful to uh, clear my CSAT paper in the in prelims exam.
control and appeal rule, इस पर हमें जानना बहुत जरूरी है।
Uh, तो sir uh, made sure कि I do not have to mug up any formulas, and sir focused on clear logics and tricks uh, and on using common sense.
देखिए, मेरा एक ही मंत्र है आप सभी के लिए कि सर्विस में आना
इसके वजह से मेरे लिए काफी easy हो गया था and I could clear it very easily.
उतना इंपॉर्टेंट नहीं है जितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट सर्विस में रहते हुए बेहतर कार्य करना।
इसके अलावा सर एक स्पेशल चीज करते हैं, that is sir discusses the PYQ last year के कि यूपीएससी में पूछा है, यूपीएससी के पीवाईक्यूज को सर काफी कंप्रीहेंसिवली सर ने डिस्कस किया था।
तो Bihar service rule, Bihar finance rule और बिहार गवर्नमेंट के क्लासिफिकेशन, कंट्रोल एंड अपील के बारे में डिस्कस करेंगे। और इतना ही नहीं, साथ में बिहार कोर्ट फी के, अगर आप सिविल कोर्ट में काम कर रहे हैं या सेक्रेटरी, बिहार कोर्ट फी के suit valuation, stamp and registration act and rule को भी डिस्कस करेंगे। Stamp and registration act and rule को भी डिस्कस करेंगे। तो मेरा ये कहने का मतलब है कि आपको किस तरीके से एक्सपीरियंस के साथ-साथ बेहतर कैसे काम करना है उसके बारे में आपको ज्ञान देना, उसके बारे में आपको एक तरीके का नॉलेज देना। क्योंकि देखिए, जब भी आप कोर्ट में घुसते हो, राइट, तो आपको पता है वहाँ पे लिखा होता है व्यवहार न्यायालय, वहाँ पे लिखा होता है व्यवहार न्यायालय। और मैं आपको बता दूं, ज्ञान जो है ना तीन प्रकार के होते हैं, एक <coughs> सामाजिक ज्ञान, एक कानून ज्ञान और तीसरा व्यवहारिक ज्ञान। तो व्यवहारिक ज्ञान होना बहुत जरूरी है साहब। कोर्ट में जब आप घुसते हैं तो वहां पे लिखा होता है ना लिखा होता है व्यवहार ज्ञान। तो खैर, हमारा काम है आपको बेहतर से बेहतर बताना, और इसमें <coughs> <coughs> अच्छे तरीके से आपको समझना है, राइट। इस कोर्स की अगर मैं फ़ी बताऊं तो ओनली चार सौ निन्यानवे रुपये, चार सौ निन्यानवे रुपये कोई ज़्यादा रुपये नहीं है। इतने ही कोर्स के अंदर अगर सिविल कोर्ट में आप एम्प्लॉई हैं तो आपको उसके बारे में सारी इन्फॉर्मेशन, जो बेसिक्स चीज़ें ज़रूरत है, राइट है ना, जो भी उसमें इंग्लिश टर्मिनोलॉजी पे जो फोकस करना है, मैंने अभी आपको डिटेल में बताया। अगर आप बिहार सेक्रेटेरिएट में वर्क कर रहे हैं या बिहार गवर्नमेंट में अगर आप वर्क कर रहे हैं तो ये चीज़ें आपके सभी के लिए है, ओनली फॉर फोर नाइन्टी नाइन। इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। और मैं आपको बता दूं, इस कोर्स की अगर मैं वैलिडिटी में अगर आपको बताऊं तो इसकी वैलिडिटी वन ईयर है, राइट है ना। और ये जो कोर्स है ये आपको ढाई मंथ चलेगा, राइट, ढाई मंथ चलेगा। मिनिमम आपकी थर्टी आवर्स की क्लास होगी, कुछ क्लासेस आपका एक्स्ट्रा भी हो जाएगा, कुछ क्लासेस, कुछ एक्स्ट्रा क्लासेस में कुछ सम्स रूल्स एंड रेगुलेशन पे भी लूँगा, राइट है ना। हमारे साथ कुछ और भी लोग ले सकते हैं, तो ये ध्यान रखिएगा आप, राइट है ना। और ढाई मंथ की होगी, और वीक में केवल और केवल आपको दो ही क्लास मिलेंगी, ओनली फॉर टू क्लासेस। क्लास आप लाइव भी देख सकते हो या आप चाहो तो आप, आप रिकॉर्डेड भी देख सकते हो, राइट। लाइव और रिकॉर्डेड दोनों वीडियो अवेलेबल रहेंगी वन ईयर तक के लिए आपके पास, है ना। कुछ भी डाउट्स होगा तो आप लाइव क्लास में आकर के डायरेक्ट एप्लीकेशन पे आप डायरेक्ट मुझसे बात कर सकते हो, डायरेक्ट आप क्लास के दौरान आप हमसे समझ सकते हो। इसलिए मेरा कहने का मतलब है कि किस तरीके से आपकी राइटिंग स्किल इंप्रूव हो, लिखने की, कई लोगों को लिखने में बड़ी प्रॉब्लम्स होती है, इंग्लिश से बहुत बड़ी प्रॉब्लम्स होती है, तो इंग्लिश के जो महत्वपूर्ण टर्मिनोलॉजी है उसको एक्सप्लेन करेंगे, राइटिंग स्किल आपका इंप्रूव करवा दूंगा, इट्स माय प्रॉमिस, राइट। ध्यान रखिएगा, जिसमें है मेहनत करने का हुनर वही बनेगा काबिल ऑफिसर। तो खैर इसमें था, और आप इस नंबर पे ओनली व्हाट्सअप कर सकते हैं, please don't call, right. WhatsApp कीजिए, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा, वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन है, वहाँ से भी डाउनलोड करके आप कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं, एप्लीकेशन को ज्वाइन कर सकते हैं, डायरेक्ट पे कर सकते हैं। ओनली फॉर फोर नाइन्टी नाइन है, ये एक बहुत ज़्यादा प्राइस नहीं है आपके लिए, राइट। ओनली फोर फोर नाइन्टी नाइन आज के टाइम में होता ही क्या है, राइट। लोग बर्गर पिज़्ज़ा यूं ही खा जाते हैं, ओके। तो ये है। और उसके बाद इस तरीके का आपको दिखेगा English spoken skill development for this, right. तो मैं यही चाहता हूं आप सभी से, राइट, कि जीतने से पहले जीत और हारने से पहले कभी हार नहीं मानना चाहिए। कैसे आप well experienced, well professionalism, right, और कैसे तेज तरार अधिकारी बनेंगे, तेज तरार एम्प्लॉय बनेंगे, इसके जिम्मेवारी मेरी, क्योंकि जिम्मेदारी एक ऐसी चीज़ है कभी किसी को दी नहीं जाती है, केवल ली जाती है। और ये मैं समझता हूँ ये जिम्मेदारी मैंने आपके लिए ली है। तो वीडियो को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा, और दूसरों को भी, आपके कोई फ्रेंड सर्कल हो, कोई भी ग्रुप हो, व्हाट्सअप हो, ट्विटर हो, इंस्टा हो, Telegram को, आप जरूर उसको शेयर कीजिएगा। ये बहुत ज़रूरी है, क्योंकि आपने देखा होगा लोग सर्विस में तो आ जाते हैं।
उनको पता नहीं होता है, उनसे बहुत बड़ी गलती हो जाती है, हो जाती है, वो सस्पेंड हो जाते हैं, उनके ऊपर डिपार्टमेंटल प्रोसीजर चलने लग जाता है, उनके ऊपर मेजर पेनल्टी लगाया जाता है। आखिर आप उनसे तो बचेंगे। 499 में कुछ नहीं जा रहा है, लेकिन आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। धन्यवाद, आपको बहुत बहुत शुक्रिया।